नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले दोस्तों जंतु से संबंधित 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। हम अध्याय जो पहला है वो पहले ला चुके हैं, यदि आपने उसको नहीं देखा है तो वहाँ पर देख लीजिएगा। यहाँ पर एक सीरीज चल रही है जिसमें आपको CTET REVISION TIME मिल रहा है। 5 जुलाई को जो एग्ज़ाम होने वाली है, अभी तक ऑफिशियल Website पर ऐसी कोई भी न्यूज़ या फिर अपडेट नहीं आई है जिससे कि पता चल सके कि 5 जुलाई को एग्ज़ाम नहीं होगी। तो आपको मानकर चलना है कि 5 जुलाई को एग्ज़ाम होगी और आपको उसी तरीके से तैयारी करना है जिस तरीके से आप पहले से तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं अध्याय वाइज दोस्तों CTET REVISION TIME लेकर आ रहा हूँ, जिसमें अध्याय फर्स्ट में पहले डाल चुका हूँ, जिसमें परिवार एवं मित्र के 75 आपको प्रश्न मिलेंगे। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर यहाँ पर आई आई बटन पर भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर 50 प्रश्न मिलेंगे और पचासों के पचासों ही दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, तो स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा। वन लाइनर क्वेश्चन लिए गए हैं, चारों विकल्पों को नहीं रखा गया है। आपके जो टाइम है उसकी बचत होगी, चारों विकल्पों को पढ़ने में टाइम लगता है, इसलिए मैंने चारों विकल्पों को हटा दिया है। जो राइट आंसर है उसी को यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तो स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा। अंत में हमें जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे ऐप्स TET SUCCESS के माध्यम से आप इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, जिसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जितने भी अभी तक हमने वीडियोज़ बनाए हैं उन सभी की पीडीएफ आपको उस ऐप्स के माध्यम से मिल जाएगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा, अपनी रेटिंग दे दीजिएगा और अपना सुझाव जरूर दीजिएगा कमेंट्स के माध्यम से कि वहाँ ऐप्स आपको कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, निवास स्थान के आधार पर जंतुओं को कितने भागों में विभाजित किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, आपको इस तरह के प्रश्न को याद रखना चाहिए क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको याद तो होते हैं पर वहाँ पर जब आप एग्जाम हॉल में बैठते हो तो वहाँ पर याद नहीं आते हैं, वहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको अच्छे से इन सभी प्रश्नों को याद कर लेना है। निवास स्थान के आधार पर जंतुओं को चार भागों में विभाजित किया गया है। कितने भागों में? चार भागों में विभाजित किया गया है। स्थलचर, जलचर, नभचर और उभयचर, इन चार भागों में विभाजित किया गया है निवास स्थान के आधार पर। अब स्थलचर, जलचर, नभचर, उभयचर, इनमें कौन कौन से जीव जंतु आते हैं इनके बारे में आपको बता देता हूँ, थोड़ी सी डिटेल दे देता हूँ। जैसा कि यहाँ पर दोस्तों नाम से ही पता चल रहा है, स्थल, जल, नभ और उभय। स्थलचर में जो स्थल पर रहने वाले जीव होते हैं जैसे कि मानव, गाय, भैंस, घोड़ा, गधा, सुअर आदि, ये सभी स्थलचर होते हैं। जलचर में जो जल में रहने वाले जंतु होते हैं जैसे कि विभिन्न प्रकार की मछलियाँ, केकड़ा, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? जलचर के अंतर्गत आते हैं। नभचर की बात करें, जो आकाश में विचरण करने वाले जंतु होते हैं जैसे कि चातक और विभिन्न प्रकार के पक्षी, ये सभी नभचर के अंतर्गत आते हैं। उभयचर की बात करें दोस्तों तो उभयचर में जो जल में भी आते हैं और स्थल में भी आते हैं, यानी कि जल व स्थल दोनों पर रहने वाले जंतु को हम उभयचर कहते हैं। जैसे कि मेंढक और कछुआ, ये दोनों ही दोस्तों जल व स्थल दोनों में रहने वाले जंतु हैं, इन्हें उभयचर के अंतर्गत रखा जाता है। तो याद रखिएगा, इन सभी के बारे में आपको बता दिया गया है। यदि इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएं तो आप गलत ना करें, अच्छे से इन प्रश्नों को दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, यदि हम पक्षियों का अवलोकन करते हैं तो हम यहाँ पाते हैं कि अधिकांश पक्षी अपनी गर्दन अत्यधिक हिलाते हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है कि अधिकांश पक्षियों के नेत्र स्थिर होते हैं और वे घूम नहीं सकते, ये इसका कारण होता है। चलिए अगला प्रश्न है, कुत्ता मछली का आवास क्या है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, यहाँ प्रश्न पूछा गया है एग्जाम में। तो जो कुत्ता मछली का आवास होता है वो समुद्र होता है। याद रखिएगा, कुत्ता मछली का आवास समुद्र होता है। चलिए अगला प्रश्न है, टेडपोल किसके जीवन की प्रारंभिक अवस्था है? ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पर मेंढक हमारा राइट आंसर होगा। टेडपोल मेंढक के जीवन की प्रारंभिक अवस्था है। चलिए अगला प्रश्न है, जीवंत जीवाश्म किसे कहा जाता है? याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, जीवंत जीवाश्म किसे कहा जाता है? तो यह सामुद्रिक कच्छपों को कहा जाता है, क्योंकि वे 150 मिलियन वर्षों से अधिक समय से पृथ्वी में उपस्थित हैं, इसलिए इन्हें जीवंत जीवाश्म कहा जाता है सामुद्रिक कच्छपों को। तो ये आपको याद में रखना है। चलिए अगला प्रश्न है, समुद्री कच्छप में सबसे अधिक संख्या किस प्रजाति की है? यहाँ पर आपको समुद्री कच्छप में बताना है सबसे अधिक संख्या किस प्रजाति की है। तो याद रखिएगा, ऑलिव रिडले एक प्रजाति होती है, ये समुद्री कच्छप में सबसे अधिक संख्या में पाई जाती है। तो याद रखिएगा ऑलिव रिडले को। चलिए अगला प्रश्न है, जंतु जगत का आधुनिक वर्गीकरण करने का श्रेय किसको जाता है? तो ये केरोलस लीनियस को जाता है। याद रखिएगा, जंतु जगत का आधुनिक वर्गीकरण करने का श्रेय केरोलस लीनियस को जाता है। सरीसृप जीवों का युग कौन से युग को माना जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पर जो सरीसृप जीवों का युग है वो मीसोजोइक युग को माना जाता है। याद रखिएगा, सरीसृप जीवों का युग मीसोजोइक युग को माना जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, बगुला भैंस पर क्यों बैठता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, CTET EXA में पूछा गया है, आपने इस प्रश्न को पढ़ा भी होगा। तो यहाँ पर जो बगुला भैंस पर बैठता है, क्योंकि बगुला तथा भैंस में सहजीवी का संबंध होता है, इसलिए बगुला भैंस पर बैठता है। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा कीट मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी या फिर बस्ती में एक साथ नहीं रहता है? तो यहाँ पर जो मकड़ी है दोस्तों, मकड़ी कीट एक ऐसा जीव है जो मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी या फिर बस्ती में एक साथ नहीं रहता है। तो यहाँ पर मकड़ी हमारा राइट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, स्पाइरोगाइरा है क्या है दोस्तों ये? तो ये एक कोशी सूक्ष्म जीव है। प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है कि एक कोशी सूक्ष्म जीव कौन सा है, और वहाँ पर स्पाइरोगाइरा भी दिया जाता है और वहाँ पर आपको राइट आंसर इसी को लगाकर आना है। तो यहाँ पर हमारा एक कोशी सूक्ष्म जीव, जीव राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, जब एक जीव लाभ लेता है बिना दूसरे सहवासी जीव को प्रभावित किए तो वह क्या कहलाता है या फिर वह कौन सा जीव कहलाता है? तो वह सहभोगी जीव कहलाता है। याद रखिएगा, इस तरह के प्रश्न CTET EXA में पूछे जाते हैं। जब एक जीव लाभ लेता है बिना दूसरे सहवासी जीव को प्रभावित किए तो वह क्या कहलाता है? तो वह सहभोजी कहलाता है। चलिए अगला प्रश्न है, सजीवों में ऑक्सीजन की प्रक्रिया में कितने कैलोरी ऊर्जा अवमुक्त होती है? तो याद रखिएगा 673 किलो कैलोरी ऊर्जा अवमुक्त होती है सजीवों में ऑक्सीजन की प्रक्रिया में। तो याद रखिएगा 673 किलो कैलोरी ऊर्जा। इन प्रश्नों को आपको अच्छे से याद कर लेना है क्योंकि यह प्रश्न दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। और मैं एक बात आपको बता दूं कि जितने भी प्रश्न जंतु से बने हैं उन सभी प्रश्नों को लिया गया है, तो सभी प्रश्नों को आपको अच्छे से याद कर लेना है। और एक बार फिर मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि यदि आप इसकी पीडीएफ चाहिए या आप इसको एक और बार पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे ऐप्स के माध्यम से इन सभी प्रश्नों को पढ़ सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए हमारा अगला प्रश्न है, वहाँ कौन सा जानवर है जिसके अग्रदांत हमेशा बढ़ते रहते हैं? वे दांतों को बहुत अधिक लंबा ना होने देने के लिए वस्तुओं को काटते या फिर कुतरते रहते हैं। तो वहाँ जानवर गिलहरी हैं जो कि इनके जो अग्रदांत होते हैं दोस्तों वो हमेशा बढ़ते रहते हैं और वे दांतों को जो अधिक लंबा ना होने के कारण वो वस्तुओं को काटते या फिर कुतरते रहते हैं। कौन? गिलहरी। तो यहाँ पर गिलहरी हमारा राइट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को किस रंग में देखते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ भी CTET EXA में पूछा गया है। आपने इस प्रश्न को कभी ना कभी पढ़ा होगा। तो यहाँ पर जो रात में जागने वाले जानवर है वो हर चीज़ को काला और सफ़ेद रंग में देखते हैं। तो यहाँ पर काला और सफ़ेद हमारा राइट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, अपशिष्ट उत्पादों को खाने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर जो अपशिष्ट उत्पादों को खाने वाले जीवों को मृतक भक्षी कहा जाता है। तो याद रखिएगा अपशिष्ट उत्पादों को खाने वाले जीवों को क्या कहते हैं? मृतक भक्षी कहते हैं। भारत में पेलिकन पक्षी कौन से स्थानों पर स्थानों पर प्रजनन करते हैं? तो यहाँ पर जिन जिन स्थानों पर प्रजनन करते हैं वो यहाँ पर देख सकते हैं। कोकारे, बेलूर, नेलापट्टू और कुंथनकुलम, इन तीनों स्थानों पर प्रजनन करते हैं भारत में पेनिकल पक्षी। तो इन तीनों के बारे में आपको पता होना चाहिए, इन तीनों स्थानों को आपको अच्छे से याद कर लेना है। कोकारे, बेलून, नेपापट्टू और कुंथनकुलम, इन तीनों स्थानों पर प्रजनन करते हैं भारत में पेनिकल पक्षी। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा पक्षी अपनी गर्दन काफ़ी हद तक पीछे तक घुमा सकता है? तो वह है उल्लू। उल्लू पक्षी दोस्तों अपनी गर्दन काफ़ी हद तक पीछे तक घुमा सकता है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, जीव विज्ञान में मील का पत्थर अठारह सौ उनसठ की पुस्तक on the origin of species के रचयिता कौन है? यहाँ पर आपको इस पुस्तक के रचयिता के बारे में बताना है कौन है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो इस पुस्तक के रचयिता चार्ल्स डार्विन है। यदि पूछा जाए कि इसमें किसका विवरण है तो याद रखिएगा इस पुस्तक में या फिर on the origin of species पुस्तक में प्राकृतिक चयन संबंधित शोध का विवरण है। याद रखिएगा किसके द्वारा लिखी गई, डार्विन द्वारा यह पुस्तक लिखी गई। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, हमारे देश में कितने प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं, पूछा जाता है एग्जाम में। तो यहाँ पर आप सभी को पता होना चाहिए कि हमारे देश में चार प्रकार के जहरीले सांप सांप पाए जाते हैं। कौन-कौन से? नाग, करेत, दुबोइया और अफाई। ये चार प्रकार के दोस्तों जहरीले सांप पाए जाते हैं हमारे देश में। तो याद रखिएगा चार प्रकार के सांप है, कौन-कौन से? नाग, करेत, दुबोई और अफाई। ये चार प्रकार के जहरीले सांप हमारे देश में पाए जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, सांप के काटने की दवाई किससे बनाई जाती है? तो याद रखिएगा जो सांप के काटने की दवाई बनाई जाती है वो सांप के जहर से ही बनाई जाती है। तो इन बातों का ध्यान आपको रखना है। छोटे छोटे प्रश्न हैं पर काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, भैंस की पीठ पर बगुला या फिर ईग्रेट पक्षी क्यों बैठा दिखाई देता है? आपने देखा होगा अक्सर कि भैंस की पीठ पर बगुला पक्षी बैठा दिखाई देता है। तो क्यों दिखाई देता है? क्योंकि बगुला भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है, इसलिए बगुला पक्षी भैंस की पीठ पर बैठा दिखाई देता है। चलिए अगला प्रश्न है, कौन से पक्षी मनुष्य के चार गुना ज़्यादा दूर तक देख सकते हैं? तो वहाँ पक्षी चील, बाज और गिद्ध हैं। ये तीनों ही पक्षी मनुष्य से चार गुना ज़्यादा दूर तक देख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, शारीरिक रचना के आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण किया गया है। दोस्तों प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद आपको आंसर देना है। थोड़ी देर पहले दोस्तों मैंने एक प्रश्न बताया था कि जंतुओं को निवास स्थान के आधार पर कितने भागों में विभाजित किया है, तो मैंने चार भाग बताए थे। कौन कौन से? स्थलचर, जलचर, नभचर और उभयचर। इन चार भागों को मैंने बताया था जो कि निवास स्थान के आधार पर किए गए हैं। तो यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया है शारीरिक रचना के आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन भागों में वर्गीकरण किया गया है शारीरिक रचना के आधार पर। कौन कौन से? कशेरुकीय, अकशेरुकीय और अकशेरुक बनाम अरज्जु संघ। ये तीन वर्गों में वर्गीकृत किया गया है शारीरिक रचना के आधार पर। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कितने भागों में और कौन कौन से, ये मैं साथ में बताता जा रहा हूँ। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, पोषण के आधार पर जंतुओं का कितने भागों में वर्गीकरण किया गया है? दोस्तों यहाँ पर प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। प्रश्न में पोषण के आधार पर पूछा गया है कि जंतुओं को कितने भागों में वर्गीकरण किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो भागों में वर्गीकरण किया गया है पोषण के आधार पर जंतुओं को। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्वपोषी या आत्मपोषी और परपोषी, इन दो भागों में वर्गीकरण किया गया है पोषण के आधार पर। जो जंतु अपना भोजन स्वयं बनाते हैं वह स्वपोषी या फिर आत्मपोषी के अंतर्गत आते हैं, और जो अपने पोषण के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं वो परपोषी के अंतर्गत आते हैं। परपोषी में दोस्तों और भी पोषण स्तर के आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण किया है तीन भागों में, शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी। इन तीनों को समझाने की जरूरत नहीं, आप सभी को पता है कि शाकाहारी किसे कहते हैं, मांसाहारी किसे कहते हैं और सर्वाहारी किसे कहते हैं। तो याद रखिएगा इन सभी को जित-, जितने पॉइंट दोस्तों मैं आपको बताता जा रहा हूँ उन सभी पॉइंट को आपको अच्छे से याद कर लेना है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, कोशिका के आधार पर जंतुओं का कितने भागों में वर्गीकरण किया गया है? दोस्तों प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। यहाँ पर आपको कोशिका के आधार पर बताना है कि जंतुओं को कितने भागों में वर्गीकरण किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो भागों में वर्गीकरण किया गया है। कौन कौन से? एक कोशी जंतु और बहुकोशी जंतु। अब यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि एक कोशी जंतु किसे कहते हैं और बहुकोशी जंतु किसे कहते हैं। तो यहाँ पर एक कोशी जंतु, इस वर्ग के जंतुओं का शरीर एक कोशिका से बना होता है। याद रखिएगा एक कोशी जंतु का जो शरीर होता है वो एक कोशिका से बना होता है। इन्हें सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा देखा जा सकता है। यदि उदाहरण के तौर पर हम जाने तो अमीबा, अमीबा एक कोशी जीव है और याद रखिएगा एक कोशी जंतु को प्रोटोजोआन भी कहा जाता है। याद रखिएगा जो एक कोशी जीव होते हैं उन्हें प्रोटोजोआन भी कहा जाता है। अब बात करते हैं बहुकोशी जंतु की। बहुकोशी जंतु में इस वर्ग के जंतु का शरीर कई प्रकार के कोशिकाओं से बना होता है। याद रखिएगा बहुकोशी जंतु है जिनका जो शरीर होता है दोस्तों वो कई प्रकार की कोशिकाओं से बना होता है। और इनमें यदि हम प्रमुख उदाहरण देखें तो स्पंज, स्पंज दोस्तों एक बहुकोशी जंतु है। याद रखिएगा प्रश्न में पूछा जाता है स्पंज क्या है, तो स्पंज, स्पंज एक बहुकोशी जंतु है। चलिए अगला प्रश्न है, प्रजनन के आधार पर जंतुओं को कितने भागों में वर्गीकृत किया है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे भी दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। प्रजनन के आधार पर जंतुओं को कौन-कौन से, अंडायुज और जरायुज। अब अंडायुज क्या होता है और जरायुज क्या होता है, यहाँ पर देखिए अंडायुज जो अंडा देते हैं या फिर इस वर्ग में वे जंतु उपस्थित होते हैं जो अंडा देते हैं, जैसे कि छिपकली, मेंढक, पक्षी इत्यादि। और जरायुज, जरायुज क्या होता है, इस वर्ग में बच्चा देने वाले जंतु शामिल होते हैं, जैसे कि हाथी, गाय इत्यादि। ये सभी जरायुज के अंतर्गत आती हैं। तो इन सभी बातों का ध्यान आपको रखना है। चलिए अगला प्रश्न है, अन्य मृत जंतुओं पर निर्भर करने वाले प्राणी को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कैवेंजर कहते हैं अन्य मृत जंतु पर निर्भर करने वाले प्राणी को। यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, अपने भोजन पदार्थ के लिए दूसरे जंतुओं पर निर्भर रहने वाले प्राणी को क्या कहते हैं? तो उसे पैरासाइट परजीवी कहते हैं। अपने भोजन पदार्थ के लिए दूसरे जंतुओं पर निर्भर रहने वाले प्राणी को पैरासाइट परजीवी कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, मृत पशुओं एवं जंतुओं पर निर्भर करने वाले प्राणी को क्या कहते हैं? यहाँ पर आप देख सकते हैं, शुरू में मैंने आपको बताया कि मृत जंतुओं पर निर्भर करने वाले को स्कैवेंजर कहते हैं और अपने भोजन पदार्थ के लिए दूसरे जंतुओं पर निर्भर रहने वाले प्राणी को पैरासाइट परजीवी कहते हैं। और यहाँ पर मृत पशु और जंतु यानी कि दोनों पर निर्भर रहने वाले प्राणी को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर अपघटक कहते हैं। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं, मृत पशुओं और जंतुओं पर निर्भर करने वाले प्राणी को अपघटक कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, जंतुओं में पाए जाने वाले धारीदार चिन्ह किस कारण से होते हैं? तो ये जलवायु के कारण से होते हैं जल जंतुओं में पाए जाने वाले धारीदार चिन्ह। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, पक्षी एक ही समय में दो भिन्न भिन्न वस्तुओं को देख लेते हैं क्योंकि इनके सिर के दोनों ओर आंखें होती हैं, इसलिए यहाँ जो पक्षी होते हैं वो एक ही समय में दो भिन्न भिन्न वस्तुओं को देख लेते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा जानवर पहले अपने एक तरफ के दोनों पैर आगे बढ़ाता है और फिर दूसरी तरफ के दोनों पैर आगे बढ़ाता है? तो वहाँ जानवर जिराफ है, जो कि पहले अपने एक तरफ के दोनों पैर आगे बढ़ाता है और फिर दोनों तरफ के पैर आगे बढ़ाता है। वो कौन सा जानवर है? जिराफ है। चलिए अगला प्रश्न है, हमारे आसपास में पाए जाने वाले जानवरों में से किस जानवर का मनोरंजन के लिए भी उपयोग किया जाता है? तो आप सभी को पता है वो बंदर है। बंदर एक ऐसा प्राणी है या फिर बंदर एक ऐसा जीव है जिसका मनोरंजन के लिए भी उपयोग किया जाता है। किसका? बंदर का। चलिए अगला प्रश्न है, सूची के पास एक पालतू गाय है, उसके अध्यापक ने गाय को स्तनधारी जंतु बताया, क्योंकि क्यों बताया? क्योंकि जो गाय है वो बच्चा देती है, इसलिए गाय एक स्तनधारी जंतु है। चलिए अगला प्रश्न है, पशुओं को किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए रखना है, रखना व पालन पोषण करना क्या कहलाता है? तो आप सभी को पता है कि यदि हम किसी भी विशिष्ट उद्देश्य के लिए पशुओं को अपने घर में रखते हैं, पालन पोषण करते हैं, तो उसे पशुपालन कहते हैं। ये साधारण सा प्रश्न है, आप सभी को पता होगा। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है, जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, CTET EXA में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पर जीवों के व्यवहार का अध्ययन इथोलॉजी कहलाता है। इथोलॉजी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा पक्षी कैक्टस पौधे के कांटों के बीच अपना घोंसला बनाता है? तो वह है पाखता पक्षी, जो कैक्टस पौधे के कांटों के बीच अपना घोंसला बनाता है। चलिए अगला प्रश्न है, मधुमक्खी पालन का उपयुक्त समय कब होता है? तो यहाँ पर जो उपयुक्त समय होता है मधुमक्खी पालन का वो नवंबर से फरवरी का होता है। याद रखिएगा, सभी के सभी दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। एक बार आप फिर इनको पढ़ना चाहते हैं तो हमारे ऐप्स के माध्यम से पढ़ सकते हैं। किसान का मित्र किसको कहते हैं या फिर किसे कहा जाता है, सरल सा प्रश्न है, आप सभी को पता है केचुआ को कहा जाता है किसान का मित्र। चलिए अगला प्रश्न है हमारा, गरीब की गाय, गरीब की गाय किसे कहा जाता है? तो आप सभी को पता होना चाहिए बकरी को, बकरी को गरीब की गाय कहा जाता है। यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, कौन से पक्षी नर व मादा दिखने में समान होते हैं? तो जो बुलबुल होते दोस्तों, ये पक्षी नर व मादा दिखने में समान होते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा पक्षी स्वयं के नीड़ का निर्माण करता है? तो यहाँ पर कोयल है दोस्तों, कोयल पक्षी है जो स्वयं के नीड़ का निर्माण करता है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में कहाँ सींग युक्त गेंडा मिलता है? तो याद रखिएगा ये असोम में मिलता है। भारत में, असोम में भारत में सींग युक्त गेंडा मिलता है। चलिए अगला प्रश्न है, पौधे और जंतु की संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रदर्शित करने के लिए कौन सी पुस्तक तैयार की है? ध्यान रखिएगा, पौधे और जंतु की बात हो रही है, इन दोनों की संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रदर्शित करने के लिए रेड डाटा बुक पुस्तक तैयार की है। रेड डाटा बुक पुस्तक संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रदर्शित करने के लिए तैयार की गई है। कौन कौन से? पौधे और जंतु की। तो यहाँ पर आप इन दोनों बातों का आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला प्रश्न है, सरीसृप के अंतर्गत कौन सा जीव आता है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कछुआ सरीसृप के अंतर्गत आता है। साथ ही साथ दोस्तों आपको सर्प और छिपकली को भी याद रखना है, क्योंकि ये दोनों भी सरीसृप के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर कछुआ, छिपकली और सर्प ये तीनों ही सरीसृप के अंतर्गत आते हैं। तो इन तीनों को आपको याद में रखना है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? सरल सा प्रश्न है, आप सभी को पता है, मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, मोनाल उत्तराखंड के अतिरिक्त किस राज्य का राज्य पक्षी है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश। जो मोनाल पक्षी है ये उत्तराखंड राज्य का राज्य पक्षी तो है ही, साथ ही साथ ये हिमाचल प्रदेश का भी राज्य पक्षी है। तो याद रखिएगा उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश इन दोनों का जो राज्य पक्षी है वो मोनाल है। तो यहाँ पर उत्तराखंड के बारे में पूछा जाए या फिर हिमाचल प्रदेश के बारे में पूछा जाए तो आपको गलत नहीं करना है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? सरल सा प्रश्न है, तो आप सभी को पता है बाघ भारत का राष्ट्रीय पशु है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, जलीय जंतुओं में श्वसन होता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो जलीय जंतु में श्वसन होता है वो गलफड़ों द्वारा होता है। मैंने आपको बताया था 50 प्रश्न मिलेंगे, इसमें एक प्रश्न आपको एक्स्ट्रा मिलने वाला है। बर्फ पर अंडे देने वाला पक्षी कौन सा है? तो याद रखेगा पेंगुइन। पेंगुइन पक्षी एक ऐसा पक्षी है जो बर्फ पर अंडे देता है। तो यहाँ पर पेंगुइन हमारा राइट आंसर होगा। और मैंने शुरू में आपको बताया था कि आपको जंतु से संबंधित 50 प्रश्न मिलेंगे। आज के प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा। यदि आपको एक बार और इन प्रश्नों को पढ़ना है तो आप हमारे ऐप्स के माध्यम से पढ़ सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे channel online study with DK को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। तो जल्दी ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।